ये चावल की खीर एकदम गाढ़ी और Creamy बनती है, जिसका टेस्ट आप भूल ही नहीं पाओगे। आप हफ्ते में एक बार इसे ज़रूर बनाओगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि कैसे ये खीर बनती है। यहाँ पे मैंने आधे कप बासमती राइस लिए हैं, इसे तीन चार बार पानी से साफ़ कर लिया है और इसे एक कप पानी में मैंने भिगोए रखा है। आप यहाँ पे छोटे चावल का यूज़ कर सकते हो, लेकिन इस बासमती चावल से आप खीर बनाओगे तो उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। आप एक बार ज़रूर इस तरह से ट्राई करना। खीर बनाने के लिए आपको हैवी तले का बर्तन चाहिए, थोड़ा चौड़ा हो इस तरह का हमें बर्तन लेना है। तो यहाँ पे मैंने 750 ml दूध लिया है और ये फुल फैट नहीं है। यहाँ पे हमें मीडियम आंच पे इसे एक उबाल आने देना है। तो यहाँ पे दूध में उबाल आ चुका है और जो राइस हमने भिगोए रखे थे वो भी अच्छी तरह से भीग चुके हैं। तो हम इसे चावल में डाल देंगे और इसे मीडियम आंच पे हम पकाते जाएंगे। दूध में चावल पकेंगे जिससे खीर का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। कई बार लोग पहले चावल को कुकर में एक सीटी लगा देते हैं, उसके बाद इसे डाल देते हैं दूध में। पर जब भी आप चावल को खीर में इस दूध में पकाएंगे तो उसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। और जो साइड साइड में मलाई बनती रहती है उसे हमें निकालते जाना है और दूध में ऐड करते जाना है। तो लगातार हमें नहीं चलाना है, हम बीच बीच में चलाते जाएंगे और दूध को उबालते जाएंगे, साथ साथ में हमारे जो चावल है दूध में पकते जाएंगे। और यहाँ पे चावल को पकते हुए देर भी नहीं लगेगी। तो आप देख सकते हो कि धीरे धीरे जो खीर है वो गाढ़ी होने लगी है। क्यों? क्योंकि चावल साथ में पक रहे हैं तो उसकी वजह से ही दूध हमारा गाढ़ा हो जाता है। दूध को हमें बीच बीच में इसीलिए चलाते रहना है क्योंकि नीचे चिपके ना। अगर दूध नीचे चिपक जाएगा तो उसके जलने की जो स्मेल होती है वो दूध में आएगी और खीर का पूरा टेस्ट बिगाड़ देगी। तो आपको इस तरह से ध्यान रखना है। तो धीरे धीरे खीर उबलती जा रही है और चावल भी पकते जा रहे हैं। 10 से 12 मिनट के बाद आप देख सकते हो कि 80% चावल हमारे पक चुके हैं। इसी टाइम पे मैंने यहाँ पे दस, पंद्रह से 20 केसर के धागे डाले हैं। एक छोटी चम्मच जो हरी इलायची आती है उसका पाउडर डाला है। एक छोटी चम्मच खसखस यानी पॉपी सीड डाला है और one four teaspoon nutmeg powder यानी कि जायफल का पाउडर डाला है। और इस पाउडर को डालने से ही पूरी खीर का टेस्ट चेंज हो जाएगा। आपको ये खीर बहुत बहुत पसंद आएगी, तो आप इसे ज़रूर डालना। जो साइड साइड में मलाई चिपकी हुई है इसे भी हम निकालते जाएंगे और दूध में ऐड करते जाएंगे। आप देख सकते हो कि उस मलाई का कलर भी येलो हो चुका है क्योंकि ये दूध बहुत अच्छी तरह से पका है और इससे ही खीर बहुत अच्छी लगती है। इस टाइम पे मैंने आधा कप शुगर ऐड की है और इसे मिक्स करेंगे।
अब हमारी खीर पकी चुकी है, लेकिन हम इसे फिर से दो तीन मिनट के लिए मीडियम आंच पे पकाएंगे। तो हमारी चावल की खीर एकदम गाढ़ी एंड Creamy तैयार हो चुकी है। यहाँ पर अभी आपको ऐसा लग रहा होगा कि खीर अभी इतनी गाढ़ी नहीं है, लेकिन ये खीर जैसे जैसे ठंडी होएगी वो गाढ़ी होनी शुरू हो जाएगी। तो इस स्टेज में हमें आंच धीमी कर देनी है या गैस बंद कर देना है। और हमने इसमें ड्राई फ्रूट्स नहीं डाले हैं, तो अब हम ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। तो एक पैन में मैंने एक बड़ा चम्मच घी लिया है, उसके अंदर दो बड़े चम्मच चॉप किया हुआ बादाम डाला है, चॉप काजू डाले हैं। आप यहाँ पे पिस्ता भी डाल सकते हो, किशमिश भी डाल सकते हो। तो हम इन दोनों को फ्राई कर लेंगे। बहुत ज़्यादा हमें इसे फ्राई करना नहीं है, जस्ट इसके ऊपर थोड़ा सा कलर ब्राउन आ जाए, गोल्डन ब्राउन, तब तक हमें इसे चलाना है। अब हम इसे खीर में डाल देंगे और मिक्स कर देंगे। इसका भी बहुत अच्छा सा फ्लेवर आएगा, क्योंकि ये देसी घी है और इसके अंदर हमने ड्राई फ्रूट्स फ्राई किए हैं, तो इसका भी टेस्ट अच्छा आएगा इसमें। तो हमारी यहाँ पे खीर रेडी है। आप चाहो तो इसे गरम-गरम सर्व कर सकते हो, आप इसे ठंडा भी सर्व कर सकते हो। अगर आप एकदम ठंडा इसे सर्व कर रहे हो, उस टाइम अगर आपकी खीर बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाए और आपको इतनी नहीं गाढ़ी चाहिए, तो आपको क्या करना है, उस टाइम थोड़ा आधा कप दूध गर्म कर दीजिए और इसमें मिक्स कर दीजिए। तो आपको जो कंसिस्टेंसी चाहिए खीर की, उस जिस तरह की उस तरह की आपको मिल जाएगी। तो एंजॉय करिए इस चावल की खीर को। और वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो इसे लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और शेयर भी कर देना। Thank you for watching.